थंबनेल और टाइटल देखिए अगर आप ये वीडियो देखने आए हो तो इसका मतलब ये क्लियर है, या तो आप पैसिव इनकम कमाना चाहते हो, या तो आप घर बैठे पैसे कमाना चाहते हो, या फिर ऑनलाइन तरीके से आप पैसे कमाना चाहते हो। वैसे सुनने में काफ़ी अच्छा लगता है right? Passive income, second income stream, घर बैठे पैसे कमाओ, खुद अपने बॉस बनो। लेकिन क्या ये सच में पॉसिबल है? क्या आप इसमें सक्सीड हो पाए? क्या आपने खुद कभी ये करने का ट्राई किया है? अगर आप सक्सीड हुए हो तो कमेंट सेक्शन में मुझे प्लीज़ बताइए। आज की इस वीडियो में हम यही सारे टॉपिक्स डिस्कस करने वाले हैं। हेलो एवरीवन, मेरा नाम है Amar and welcome to the channel. लेकिन एक मिनट, मैं ये वीडियो क्यों बना रहा हूँ और आपको मेरी वीडियो से क्या सीखने मिलेगा, तो थोड़ा सा मैं आपको फ्लैशबैक में लेके चलता हूँ। 2020 में जब लॉकडाउन आया था तो आप सभी की तरह मेरे पास भी काफ़ी सारा फ्री टाइम था और तब से मैं कोशिश कर रहा हूँ कुछ साइड इनकम जनरेट करने की या पैसिव इनकम जनरेट करने की। मैंने हर एक चीज़ वो ट्राई किया जो यूट्यूब वीडियोज़ में बताया गया है। मैंने हज़ारों वीडियोज़ देखे यूट्यूब पे जो आपको सिखाते हैं कि घर बैठे पैसे कैसे कमाओ, work from home, typing jobs etcetera etcetera. लेकिन सच कहूँ तो मेरे लिए एक भी चीज़ काम नहीं की। इनफैक्ट इन ढाई सालों में अब जाके मुझे थोड़ा बहुत कुछ काम मिलने लगा है। और आपको पता है इस ढाई साल की जर्नी में मैंने सबसे ज़्यादा क्या सीखा है? मैंने इतने सारे चीज़ें सीखी है जो हमें नहीं करनी चाहिए टू जनरेट पैसिव इनकम। और अब जाके जब थोड़ा बहुत पैसा आने लगा है मुझे freelancing से, तो मुझे ये मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लगी कि आपके साथ शेयर करना चाहिए ऐसे चीज़ें जो हम लोग सालों से गलत करते आ रहे हैं। इस ढाई साल की जर्नी ने मुझे इतना कुछ सिखाया है और यही सारी चीज़ें मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करना चाहता हूँ, क्योंकि अगर आप पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हो तो आपको एक गाइडेंस मिले कि आपको क्या चीज़ें करनी चाहिए और किस तरह से करनी चाहिए। और आपको मैं एक प्रॉपर रोड मैप देना चाहता हूँ कि अगर आप अपने नाइन टू फाइव जॉब के साथ साथ अगर एक पैसिव इनकम जनरेट करना चाहते हो तो वो कैसे कर सकते हो। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरुआत करते हैं इस वीडियो को इस छोटे से इंट्रो के बाद। सबसे पहले जब बात आती है पैसे कमाने की ऑनलाइन तरीके से या इंटरनेट से या कोई भी तरीका कह लीजिए वर्क फ्रॉम होम से, तो सबसे पहले कुछ चीज़ें ऐसी हैं जिनसे आपको दस हाथ दूर रहने हैं, ठीक है। वही चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे कि आपने कभी कभार एड्स देखे होंगे, work from home jobs, typing jobs, cap captcha jobs, या फिर ट्रांसलेशन जॉब्स हो जाते हैं, वॉइस ओवर जॉब्स हो जाते हैं। जो वीडियोस आप देखोगे ना यूट्यूब पे, तरीके तो बहुत सारे बता देंगे आपको कि ये करो वो करो, इससे पैसा कमा सकते हैं, उससे पैसा कमा सकते हैं। लेकिन ये जो सारे तरीके जो मैंने अब भी आपको गिनवाए, जैसे कि typing, captcha, voice over, translation, ये सारे जॉब से आपको दस हाथ दूर रहना है। क्यों, मैं इसका रीज़न बताता हूँ आपको। ये सारे जॉब्स में नाइन्टी परसेंट जो जॉब्स होते हैं वो टोटली फेक होता है। इनके एडवर्टाइजमेंट्स भी फेक होती है, इनकी कंपनीज भी फेक होती है, ठीक है। दस परसेंट ऐसे जॉब्स मिल जाएंगे जो सच में लेजिट है। ये फेक कंपनीज आपको कैसे ट्रैप में डालते हैं, सबसे पहले आपको बोलेंगे वो रजिस्ट्रेशन फीस भरी है। रजिस्ट्रेशन फीस बहुत ही नॉमिनल होगी, तो शायद आपको भी लगेगा कि चलो दो सौ पाँच सौ रुपया ये भर देंगे हम लोग, लेकिन यही इनका स्कैम होता है। जिस भी काम में आपको पैसे भरने पड़ते हैं, स्ट्रेट अवे समझिए कि ये स्कैम है और उसके लिए बिल्कुल मत जाइए। तो इस तरह से आप सेफ रह सकते हो, बिल्कुल भी वर्क फ्रॉम होम जॉब्स के ऐड के लिए मत जाइए। सेकेंड थिंग, अगर आपको कोई ऐसा जेन्युइन मिल, मिल भी जाता है जॉब जो आपको बोलता है कि टाइपिंग के जॉब्स कर लो या कैप्चा फिलिंग के टाइप जॉब्स कर लो या ट्रांसलेटर हो गया, वॉइस ओवर कर लो, तो एक बात मैं आपको बता दूं, आप लोगों को इतना अनरियल टारगेट देते हैं और काम दे देंगे वो आपको, ठीक है, लेकिन वो काम आपसे कभी पूरा हो ही नहीं पाएगा। बहुत ही अनरियलिस्टिक उनके टारगेट्स होते हैं। कैप्चा का एग्जांपल बता देता हूँ। ऐसे एक जॉब था जिसमें वो बोलते थे कि कैप्चा फिल कीजिए और आपको वैसे पैसे मिलते जाएंगे। मैं जब मैंने उसको स्टार्ट किया करने का और जब एक्चुअल में मुझे समझ में आया, ऑलमोस्ट आपको थाउजेंड कैप्चास भरने के लिए पचास रुपया सौ रुपया इस तरह का आपको प्राइस मिलता है उसका। तो जस्ट सोचिए, जब आप इंटरनेट ब्राउजिंग भी करते हो, बीच बीच में अगर कैप्चास आ, आ जाते तो आप कितने इरिटेट हो जाते हो। सोचिए थाउजेंड कैप्चास किसको बोलते हैं। थाउजेंड छोड़िए, आप अगर बैठने जाओ तो सौ दो सौ डेढ़ सौ कैप्चा भी आप नहीं फिल कर पाओगे, इतना फ्रस्ट्रेटिंग वर्क होता है वो। तो इस तरह के कामों से एक तो क्या होता है, आप गधा मुजूरी टाइप काम करते रहोगे लेकिन आपको इसका कोई स्किल नहीं मिलेगा, ठीक है। पैसे भले ही आप बहुत नॉमिनल पैसे कमा लोगे उससे, लेकिन ना तो इससे आपको कोई नॉलेज मिल रही है, ना ही आपके स्किल बढ़ रहे है इसमें। तो इस तरह का जॉब करना ही नहीं चाहिए। तो ये मैंने बस कैप्चा का एग्जाम्पल दिया, लेकिन ये सारे जॉब्स जो होते हैं वो इसी तरह के होते हैं। देखिए, आप ऑलरेडी नाइन टू फाइव जॉब कर रहे हो, ठीक है, थोड़ा सा फ्री टाइम मिलता है उसमें आप ऐसा कुछ कीजिए जो आपको पसंद है, ना ही इस तरह का जॉब जिससे ना तो आपका करियर बिल्ड हो रहा है, ना तो आपको नॉलेज मिल रहा है, ना ही आपको स्किल्स मिल रहा है। थोड़े से पैसे मिलेंगे लेकिन ये वो वर्थ it नहीं होंगे जितना समय आप इस तरह के जॉब्स में बिताओगे। तो अगला सवाल ये आता है कि अगर ये सारे जॉब्स नहीं करने तो फिर आखिर करना क्या है। तो अगर मेरी मानोगे तो पैसिव इनकम कमाने के लिए आपको freelancing ही एक सबसे बढ़िया तरीका है। मैं समझाता हूँ क्यों। freelancing में आप क्या कर सकते हो, आपको जो काम पसंद है उसको आप एज ए सर्विस बना के प्रोवाइड कर सकते हो। तो आप काम करते भी रहोगे, आपको पैसा भी अच्छे से मिलेगा और आप उस स्किल में मास्टर होते जाओगे, क्योंकि जितना आप काम करते जाओगे उसके अंदर और सीखते जाओगे और उस चीज़ को प्रैक्टिस करते करते आप उसमें मास्टर हो जाओगे। तो जैसे अगर आप किसी चीज़ का, किसी सर्विस का अगर आप पहले हज़ार रुपया चार्ज करते थे, तो धीरे धीरे जैसे ही आपका एक्सपीरियंस बढ़ते जाएगा आप आगे जाके पाँच हज़ार, पचास हज़ार इस तरह से अपना प्राइजेस बढ़ा भी सकते हो। तो सबसे बढ़िया तरीका यही है freelancing का। लेकिन freelancing में ना बहुत सारे डाउट्स है सब लोगों को, और काफ़ी सारे लोगों को आइडिया ही नहीं है कि ये freelancing कैसे किया जाता है। ऐसा बिल्कुल नहीं है कि आप जॉब कर रहे हो तो आप freelancing नहीं कर सकते, आप डेफिनेटली अपने फ्री टाइम पे freelancing कर सकते हो। लेकिन जिन लोगों को पता नहीं है कि एग्जैक्टली freelancing करते कैसे है, ठीक है, भले आप जॉब करते हो या ना करते हो, अगर आप टोटली फ्रेशर हो, आपके पास कोई जॉब नहीं है और freelancing को एज अ करियर आप चूज़ कर रहे हो, तो उन लोगों के लिए भी, और ऐसे लोग भी हैं जो जॉब के साथ साथ freelancing करते हैं, उन लोगों के लिए भी मैं एक रोड मैप शेयर करने वाला हूँ जिसको आप फॉलो करके आप अपनी freelancing की जर्नी आज ही शुरू कर सकते हो। आप मेरे स्क्रीन पे पूरा freelancing के पॉइंट्स देख सकते हो प्रॉपरली। ये एक इस रोड मैप को अगर आप फॉलो करोगे तो आप सक्सेसफुली freelancing कर सकते हो। आगे मैं आपको एक एक पॉइंट डिटेल में समझाते जाऊंगा। सबसे पहले आइडेंटिफाई your skill. Freelancing आखिर होता क्या है? Freelancing में आप एक्चुअल में एक सर्विस प्रोवाइड करते हो किसी जिसको ज़रूरत होती है वो, लेकिन कौन सी सर्विस प्रोवाइड करोगे ये आपको सबसे पहले आइडेंटिफाई करना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए आपकी जो स्किल है वो आप समझो। कोई एक टोटली नया चीज़ आप सीख के वो सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो, लेकिन मेरा सजेशन ये होगा आपको जो पसंद है, आपकी स्किल्स जो है ऑलरेडी, जो आपको अपने जॉब में शायद नहीं करने मिल रहा है, तो उस तरह का स्किल आइडेंटिफाई कीजिए और वही स्किल के अराउंड अपना freelancing को प्लान कीजिए। अगर कोई, बहुत सारे लोग ऐसे होंगे कि यार मेरे पास तो कोई स्किल है ही नहीं, तो उस केस में आपको एक स्किल सीखना पड़ेगा। आप ये बिना स्किल के freelancing की जर्नी शुरुआत नहीं कर सकते। एक और चीज़, आप जितने भी वीडियोस देखते हो ना, no skill required, no knowledge required, ये फेक है। आप बिना स्किल के freelancing में सक्सीड कर ही नहीं सकते। और ध्यान रखिए, हम लोग पैसिव इनकम करने का हमारा मेन एम क्या है कि हमें ज़्यादा इनकम करना है। ऐसा नहीं हम जॉब पे भी उतना ही कमा रहे हैं, freelancing में भी जॉब जितना भी नहीं कमा रहे, तो फिर फ़ायदा ही नहीं है Freelance, freelancing करके। तो इसलिए ऐसा एम रखिए कि एक कोई स्किल पकड़ी है। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि रैंडम काम करने से बेहतर ये है कि आप अपनी एक स्किल आइडेंटिफाई कीजिए कि आप किस चीज़ में अच्छे हो, कौन सा ऐसा स्किल है जो आप लोगों को सर्विस जैसे प्रोवाइड कर सकते हो और लोग उसके बदले में आपको पे कर सकते हैं। बहुत सारे लोग ऐसे होंगे जो बोलेंगे कि भैया मेरे पास तो कोई स्किल है ही नहीं, तो उस केस में एक स्किल पकड़ी है, देखिए थोड़ा सा रिसर्च कीजिए कि कौन से स्किल्स है, आप किस चीज़ में इंटरेस्टेड हो, तो उस स्किल को सीख, सीख लीजिए। अनलिमिटेड कोर्सेज अवेलेबल है, फ्रीली अवेलेबल है, यूट्यूब पे भी अवेलेबल है, पेड कोर्सेज भी है। तो एक स्किल को आप सीख लीजिए, उसको प्रैक्टिस कीजिए और उसके बाद ही freelancing चालू कीजिए। अब स्किल आपको आ गई, ठीक है, आपने पकड़ लिया कि आपको स्किल, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप डिज़ाइनिंग में अच्छे हो तो बोलोगे आप मैंने ग्राफिक डिज़ाइन को provide sir as a service provide करना है, या फिर अगर आप कोई सी ए वगैरह हो तो आप बोलोगे कि मैं लोगों के लिए ऑडिट्स करूंगा, उनके पर्सनल फाइनेंसेस मैनेज करूंगा, या फिर उनका I T R fill करूंगा, कुछ भी जो भी है, ठीक है। Freelancing का ये मतलब नहीं कि आप बस लोग, लोगोज बनाओगे, वेबसाइट्स बनाओगे। Freelancing का मतलब कुछ भी हो सकता है, कोई भी सर्विस जो लोगों को प्रोवाइड करना है जिसके बदले लोग आपको पैसे पे करें, ठीक है। तो आइडेंटिफाई कीजिए, वो फोटोग्राफी भी हो सकता है, वो कंटेंट राइटिंग भी हो सकता है, शायद आप लिखने में अच्छे हो तो वो कंटेंट राइटिंग कीजिए, ठीक है, या आप एडिटिंग में अच्छे हो सकते हो। तो आपको एक स्किल पकड़नी है बेसिकली और इसी स्किल को आगे आपको लेके जाना है। ओके, स्किल आइडेंटिफाई कर ली आपने। अब आपको क्या करना है कि आपने जो स्किल आइडेंटिफाई की है, तो पहले अगर आप फ्रेशर हो, अगर आपने काम किया ही नहीं है और न्यू न्यू स्किल आपने अगर सीखा है, तो आपको क्या करना है कि फ्रीली किसी लोगों को ये स्किल्स अवेलेबल करके दो, ठीक है। स्टार्टिंग में आपको थोड़ा सा फ्री काम करना ही पड़ेगा और वो फ्री काम किया हुआ आपका वेस्ट नहीं जाने वाला है, आ, ये आपको नेक्स्ट पॉइंट में समझ में आ जाएगा। तो फ्री में काम कीजिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मानो आप ब्रांड आइडेंटिटी डिज़ाइन करना सीख रहे हो या लोगो डिज़ाइन करना सीख रहे हो या फिर पोस्टर डिज़ाइन करना सीख रहे हो, तो ऐसे काफ़ी सारे वेबसाइट्स हैं जो आपको फेक ब्रीफ्स देते हैं, यानी कि एक सिचुएशन देंगे, ब्रीफ देंगे और बोलेंगे कि इस चीज़ के लिए डिज़ाइन करो। तो ऐसे काफ़ी सारी वेबसाइट्स पड़े हुए हैं ऑनलाइन, आप उनको यूज़ करके काम करो अपना। लेकिन मैं खुद आपको ये सजेस्ट करूँगा कि आप फेक ब्रीफ्स मत करो। उसके बदले आप क्या कर सकते हो, थोड़ा अपना आसपास में देखो, पहचान के लोगों से मिलो, देखो कि उनको ये रिक्वायरमेंट है क्या। अगर आप फेक ब्रीफ लेके पोस्टर बनाने वाले हो, उससे अच्छा ऐसे लोग ढूंढो जिनको सच में पोस्टर की ज़रूरत है, तो उनके पास जाइए, उनको अप्रोच कीजिए और उनको बोलिए कि आप उनके लिए फ्री में पोस्टर बना के दोगे। तो आपको उससे क्या होगा, उससे ऐसा, उससे एक्चुअली आपको एक एक्सपीरियंस आ जाएगा कि एक क्लाइंट के साथ कैसे काम करना है, क्योंकि आप उन उन लोगों के साथ बात करोगे, उनकी रिक्वायरमेंट समझोगे, फिर उनके उनको पोस्टर बना के दोगे। आपके लिए शायद वो पोस्टर बेस्ट होगा, लेकिन जब आप उनसे बात करोगे वो कुछ ऐसा फीडबैक देंगे जो शायद आपको नहीं पता था, तो फिर आप उसको रिवाइज़ करोगे। तो ये पूरी प्रोसेस जो होगी काम करने की, उससे आपको काफ़ी ज़्यादा एक्सपीरियंस आ जाएगा रैदर देन आप किसी फेक ब्रीफ के लिए काम करो। तो स्टार्टिंग में फ्री में थोड़े दो तीन काम एटलीस्ट आपको फ्री में करके देने ही पड़ेंगे। वो आपको एक्सपीरियंस करना पड़ेगा कि लोगों लोगों के साथ इंटरेक्ट करने के कैसे आपको काम कर सकते हो आप अपना, और ये चीज़ आपको आगे जाके हेल्प करेगी जब आप रियल क्लाइंट्स के साथ काम करोगे। अब मेरा नेक्स्ट पॉइंट आता है क्रिएट पोर्टफोलियो। देखिए, जब काम करोगे आपको क्लाइंट्स ढूंढने पड़ेंगे, ठीक है। आप क्लाइंट को कन्विंस कैसे करोगे कि आप अच्छा काम कर सकते हो, और उसी के लिए यूज़ होता है आपका पोर्टफोलियो। और पोर्टफोलियो के लिए यही काम जो आपने फ्री में किए थे वही यूज़ होने वाले हैं यहाँ पे। जो काम आपने फ्री में किए हैं वो पोर्टफोलियो, उसको यूज़ करके एक अच्छा सा पोर्टफोलियो बनाओ। थोड़ा सा उसके लिए भी रिसर्च कीजिए। पोर्टफोलियो बहुत ठंडा नहीं होना चाहिए, थोड़ा अट्रैक्टिव लुकिंग होना चाहिए। ज़रूरी नहीं है कि आप अपने नाम का वेबसाइट बना दो और पूरा वेबसाइट पोर्टफोलियो, ज़रूरी नहीं है। बहुत सारे टूल्स अवेलेबल है जिसमें आप फ्री में पोर्टफोलियो बना सकते हो, या फिर कुछ नहीं तो कैनवा में जाके एक प्रेजेंटेशन या पीडीएफ ही बना लो, एज अ पोर्टफोलियो यूज़ करो, व्हाट्सअप पे भेजते रहिए सबको। तरीके बहुत सारे, बस आपको ढूंढना आना चाहिए। तो एक अच्छा सा पोर्टफोलियो बन गया आपका। अब आपको क्या करना है, अब ये आगे का जो स्टेप मैं बता रहा हूँ वो पैरेलली चल सकता है, ऐसा ज़रूरी नहीं एक के बाद एक है, लेकिन जो आगे वाला मेरा स्टेप है वो है कि put your work on social media. तो इसका मतलब आप जो काम कर रहे हो, जो आप फ्री में लोगों के लिए बना रहे हो, तो उसको भी सोशल मीडिया पे शेयर कीजिए। थोड़ा लोगों को समझने दीजिए कि आप ये अलग-अलग काम कर रहे हो, आपने कुछ नया स्किल सीखना शुरू किया है, या फिर आप you know इस तरह के काम भी करते हो। तो इससे क्या होगा कि आपके जो फ्रेंड सर्कल या फिर फैमिली होगा उनको पता चलेगा कि ओके आप भी ग्राफिक डिज़ाइनिंग कर रहे हो, या ओके आप भी इस तरह की सर्विस प्रोवाइड करते हो, आप कंटेंट राइटिंग करते हो या आप फोटोग्राफी करते हो। तो उससे होगा क्या, जब हमारे सर्कल में किसी लोगों को जब ज़रूरत पड़ेगी तो उनके दिमाग में पहला नाम आपका आएगा, क्योंकि आपका काम उन्होंने सोशल मीडिया पे देखा है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो आप काम करते हो उसको अपने तक मत रखो, फोल्डर में पड़ा पड़ा क्या ही कर लेगा, उससे बेटर है कि उसको थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बना के सोशल मीडिया पे पोस्ट कर दो। उसके बाद क्या करना है आपको, आपको थोड़ा सा मार्केट रिसर्च करके देखना है कि इस तरह की सर्विस जो मैं कर रहा हूँ उसके लिए लोग कितने पैसे देने को रेडी है। यानी कि अगर मैं एक पोस्टर बना रहा हूँ तो ये पोस्टर मैं कितने में बेच सकता हूँ, या ये पोस्टर मेकिंग की सर्विस यूजुअली लोग एक पोस्टर बनाने का कितना चार्ज करते हैं, या एक लोगो बना रहा हूँ तो उसका कितना चार्ज करते हैं, या एक वेबसाइट बना रहा हूँ तो मुझे कितना चार्ज करना चाहिए। थोड़ा सा रिसर्च कीजिए। अगर आपके कोई फ्रेंड्स होंगे फ्रीलांसर्स या फिर आपके कोई सीनियर्स होंगे freelancer, तो उनको बोलिए, देखिए कि आप मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है और उसके हिसाब से आप अपना कॉम्पिटिटिव प्राइस रखिए। ऐसा नहीं कि वो चार्ज कर रहे हैं उतना तो आप भी चार्ज कीजिए, उनके काम और आपके काम में बहुत डिफरेंस है। तो आप क्योंकि स्टार्ट कर रहे हैं तो थोड़ा सा कम से स्टार्ट कीजिए ताकि आपको काम मिलने में दिक्कत ना हो, और जैसे जैसे आपको एक्सपीरियंस मिल सके वैसे वैसे आप आगे आगे उसको अपना प्राइस को इंक्रीज कर सकते हो। स्किल्स आ गई, पोर्टफोलियो आपका बन गया, प्राइस भी आपने सेट कर लिया। अब आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या करना है, और ये पॉइंट मैक्सिमम लोग मिस कर जाते हैं, वो है पैकेज करना। अपने सर्विसेज को एज अ प्रोडक्ट बनाना, पैकेज करना। जैसे आपको मैं एक एग्जांपल देता हूँ, मैं क्या करता हूँ, मैं freelancing में मैं लोगोज भी बनाता हूँ, मैं ब्रांड आइडेंटिटी भी देता हूँ और मैं वेबसाइट्स वगैरह पे भी बनाता हूँ। तो मैंने इस तरह से एक पैकेज बनाया है कि एक स्टैंडर्ड पैकेज जिसमें मैं बस सिर्फ लोगों के लिए लोगो बना के दूंगा। फॉर एग्जांपल फाइव थाउजेंड का पैकेज है ये। अगर मैं टेन थाउजेंड का पैकेज बनाता हूँ तो उसके अंदर मैं लोगोज भी प्रोवाइड करता हूँ, ऑल एस वी जी फाइल भी प्रोवाइड करता हूँ और थोड़े बहुत स्टेशनरी जो मॉकअप्स होते हैं वो भी डिज़ाइन कर देता हूँ।
और जो फिफ्टीन थाउजेंड वाला पैकेज है उसमें मैं ब्रांड गाइडलाइंस भी ऐड कर देता हूँ, और जो ट्वेंटी फाइव थाउजेंड वाला पैकेज है उसमें मैं ब्रांड आइडेंटिटी प्लस वेबसाइट भी बना के दे देता हूँ। तो आप समझ रहे हो, तो इस तरह के अपने पैकेजेस बना के रेडी करो, रैंडमली काम मत करो। उस ये एक गलती जो मैंने भी की थी, ठीक है, मैंने रैंडमली काम करता था, हाँ इतना भी चलेगा, ये भी कर दूंगा, वो भी कर दूंगा, ऐसा मत कीजिए, आप गुम हो जाओगे freelancing में। थोड़ा सा प्रोफेशनल वाइज आपको प्रोसीजर्स अपने लिए बनाने होंगे। तो इसीलिए मैं कर रहा कह रहा हूँ ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है कि अपने सर्विसेज को पैकेज कीजिए जो आप अच्छे से प्रोवाइड कर सकोगे। नेक्स्ट पॉइंट है स्ट्रीमलाइन योर प्रोसेस। जितना पैकेजिंग इंपॉर्टेंट है उतना ही आपका freelancing का जो प्रोसेस है उसको भी स्ट्रीमलाइन करना है आपको। लाइक फॉर एग्जांपल, अगेन मैं पोस्टर वाला एग्जांपल लेता हूँ। तो आपको अगर पोस्टर का ऑर्डर मिलता है किसी क्लाइंट से तो आपका प्रोसेस क्या होगा डिज़ाइनिंग का? सबसे पहले आपको उसके साथ मीटिंग रखना है या आपको कोई क्वेश्चनायर भेजना है जो क्लाइंट फिल करके देगा, फिर आपको रिसर्च के लिए इतने दिन चाहिए, उसके बाद आप फर्स्ट ड्राफ्ट शेयर करोगे या फिर मूड बोर्ड शेयर कर शेयर करोगे, फिर आप फर्स्ट ड्राफ्ट शेयर करोगे, you know. तो क्या होगा, आपका पूरा प्रोसेस क्या है उसको स्ट्रीमलाइन करके रखिए, ये बहुत ज़रूरी है। ये मैं बताता हूँ क्यों, क्योंकि कई बार ना क्लाइंट्स जो आपको मिलते हैं ना वो आपको पूछते हैं कि आपके डिज़ाइन की प्रोसेस क्या है, तो उस वक्त आपको तुरंत उनको एक्सप्लेन करता आन, करते आना चाहिए। अगर आप नहीं एक्सप्लेन करोगे तो उनको समझ जाएगा कि आप प्रोफेशनल नहीं हो। तो इसलिए खुद के लिए, क्लाइंट के लिए, क्लाइंट के लिए नहीं तो एटलीस्ट खुद के लिए अपनी प्रोसेस को, डिज़ाइनिंग प्रोसेस हो, कंटेंट राइटिंग की प्रोसेस हो, फोटोग्राफी की प्रोसेस हो, जो भी हो, आपको स्ट्रीमलाइन करनी चाहिए। स्ट्रीमलाइन में ये भी चीज़ है कि क्लाइंट को फिफ्टी परसेंट अगर पहले पे करना है या फर्स्ट ड्राफ्ट के बाद पे करना है, जो भी है, आप जो भी स्टेप्स करने वाला हूँ एक क्लाइंट को स्टार्ट से लेके प्रोजेक्ट डिलीवरी एंड तक आपको अपने सारे प्रोसेसेस लिख के रखिए और वही प्रोसेस हमेशा फॉलो कीजिए। ये ऐसे लिख के रखिए कि ये आप क्लाइंट के साथ भी शेयर कर सकते हो। और लास्ट पॉइंट आता है सबसे important, how to find clients. ये सबसे इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि मेहनत सब कुछ कर ली लेकिन क्लाइंट कहाँ से मिलेंगे। ट्रस्ट मी, ये एक पॉइंट ऐसा है जिसकी वजह से मैं खुद बहुत परेशान हुआ हूँ। मैंने काफ़ी सारे स्किल सीख लिए थे, मैंने सब कर लिया, लेकिन मुझे क्लाइंट्स बिल्कुल नहीं मिल रहे थे, ठीक है। तो इतने सालों में अब जाके मुझे क्लाइंट्स मिलने लगे, यानी कि मैं टू ट्वेंटी ट्वेंटी से लेके कोशिश कर रहा था, लेकिन अब जाके मुझे थोड़े बहुत क्लाइंट्स मिल रहे हैं। तो मैं आपको एग्जैक्टली बता देता हूँ, ये जो क्लाइंट्स मिलने वाली जो चीज़ है ना, ये सबके लिए अलग-अलग काम करेगी। ऐसा कोई स्पेसिफिक फार्मूला नहीं है मैं जो आपके साथ शेयर करूँगा, लेकिन एटलीस्ट मैं मेरी लर्निंग्स आपके साथ शेयर कर सकता हूँ जिससे आपको भी डिसीजन लेने, लेने में आसानी हो। तो क्लाइंट्स मिलने के बहुत से अलग-अलग तरीके हैं। सबसे पहले बहुत ही सिंपल जो है मार्केट प्लेसेस, बहुत सारे मार्केट प्लेसेस पड़े हैं freelancing के। freelancer है, अपवर्क है, फाइवर है, पीपल पर आवर है, टन्स ऑफ वैसे पड़े, ठीक है। इनमें से एक भी मेरे काम आज तक नहीं आया, ये मेरा पर्सनल व्यू है।
सेकेंड चीज़ ये है कि आप ऑफलाइन जाके क्लाइंट्स ढूंढो, सोशल मीडिया पे जाओ, फ्रेंड्स के पास जाओ, फैमिलीज़ के पास जाओ, सबको बोल दो कि आपके नज़र में कोई है, किसी को चाहिए वेबसाइट बनानी है, किसी को सोशल मीडिया मैनेज करना है, कुछ भी है तो मेरे पास भेजो, you know. तो माउथ ऑफ वर्ड कर सकते हो फ्रेंड्स फैमिली में, और इसीलिए मैं बोलता हूँ सोशल मीडिया पे अपना काम डालना इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो एक सेकेंड हो गया वर्ड ऑफ माउथ, ऐसे जाके ढूंढ सकते हो आप। थर्ड कोई तरीका नहीं है, third usually again social media से ही हो गया कि आप जैसे लिंक्डइन हो गया, लिंक्डइन बहुत इंपॉर्टेंट है। जब मैं सोशल मीडिया बोलता हूँ तो सिर्फ इंस्टाग्राम और फेसबुक नहीं बोल रहा हूँ, एक बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है लिंक्डइन प्रोफेशनल, वहाँ से भी आपको काफ़ी सारे क्लाइंट्स मिल सकते हैं। तो वहाँ पे तो बिल्कुल भी मत भूलिए अपना काम शेयर करना। को सब सब ट्राई करो, कोई एक चीज़ पे डिपेंडेंट मत रहो, सब ट्राई करो। मेरे लिए क्या वर्क हुआ वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ। मैं मार्केट प्लेसेस पे हर जगह पे अकाउंट बना लिया, कहीं से कोई ऑर्डर नहीं आती क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा ओवर क्राउडेड है। लेकिन मैंने ऐसे भी लोग देखे हैं जो मार्केट प्लेसेस से कमा रहे हैं। तो आप मेरे वजह से आप उसको इग्नोर मत कीजिए, उस पर भी ट्राई कीजिए। मेरे को नहीं मिले, शायद आपको मिल जाए। सेकंड, जो वर्ड ऑफ माउथ था उससे मुझे बहुत हेल्प हुआ क्योंकि मेरे सारे क्लाइंट्स वर्ड ऑफ माउथ से आए। मैंने मेरे फ्रेंड्स फैमिली सबको बता दिया कि मैं इस तरह का काम मैंने शुरू किया है, और इनफैक्ट मेरे इंस्टाग्राम पोस्ट या फिर यूट्यूब वीडियोस देख के कितने लोगों ने मेरे को रीच आउट किया कि हमको भी वेबसाइट बनाना है, हमको भी लोगोज़ बनाना है, हमें भी सोशल मीडिया मैनेज करवाना है, ठीक है। तो ये वाला जो चीज़ था वो मेरे लिए काफ़ी ज़्यादा वर्क किया। और इन ये लोग जो आपको काम दे देते हैं ना, तो इनको अगर आप अच्छे से काम करके दोगे तो यही लोग आपके लिए और क्लाइंट्स भी लाएंगे। तो ये वाला पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है। Second, social media. Again social media से भी मुझे अभी तक काम नहीं आया है, लेकिन मुझे इंक्वायरीज आती है, ठीक है। लेकिन मैं इतना ज़्यादा काम शेयर भी नहीं करता, लेकिन मैं गारंटी दे सकता हूँ कि अगर मैं और ज़्यादा काम शेयर करूँ तो शायद उससे भी मुझे काफ़ी सारे क्लाइंट आए। तो ये तीन तरीके को आप फॉलो करो, कोई एक तरीके पे डिपेंड मत रहो, तीनों तरीके फॉलो करो, आपको डेफिनेटली कहीं ना कहीं से काम आ जाएगा। तो ये था मेरा पूरा रोड मैप अगर आपको freelancing या पैसिव इनकम शुरू करना है या फिर आपको ऑनलाइन पैसे कमाने हैं। freelancing के अलावा मेरी नज़र में ऐसा कोई और काम नहीं है जो आपको अच्छे खासे पैसे कमा के देगा, साथ में आपको नॉलेज और अपनी स्किल बढ़ाने का भी चांस देगा। मैं इसको freelancing बोलता हूँ, शायद आप लोग इसको कुछ और बोल सकते हो, लेकिन आइडिया यही है पैसे कमाने का कि कोई स्किल इतने अच्छे से सीख लो कि आप उसको एज अ सर्विस बना के दूसरों को प्रोवाइड कर सके, जिससे दूसरों की हेल्प हो या उनको वैल्यू ऐड मिले और जिसके बदले में वो आपको पे कर सके। अगर यहाँ तक आपने वीडियो देख लिया है तो I am sure आपको काफ़ी वैल्यू मिली होगी इस वीडियो से। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिए। अगर आप चैनल पे नए हो तो प्लीज़ इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और उस बेल नोटिफिकेशन बटन को प्रेस करना मत भूलिए ताकि मेरे सारे आगे आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको हमेशा मिलती रहे। अगर आपको कोई भी डाउट है मनी मेकिंग या freelancing से लेके तो आप मुझे पर्सनली रीच आउट कर सकते हो मेरी इंस्टाग्राम आईडी पे। तो see you until the next video, till then bye bye, take care.